दोस्तों, आज lauki ka kofta और raita कई टिप्स और ट्रिक के साथ। तो चलिए आइए बनाते हैं। नमस्ते दोस्तों, Geetanjali ki duniya में खूब खूब स्वागत है आपका। दोस्तों, ये लौकी को छील कर धो लिया और अब कद्दूकस कर लेंगे। ये देखिए कद्दूकस कर लिया, ना ना बहुत मोटा ना बहुत महीन। अब इसको एक भगोने में डाल लिया है, आप प्रेशर कुकर में भी डाल सकते हैं। और ये देखिए पानी डाल दिया आधा ग्लास और इसको ढककर पकाना है। जब लौकी गल जाएगी तब तक, जब तक वो लौकी पक रही है। इधर प्याज को छील लिया है, सभी सब्जियों को अच्छे से धोकर ही काटें। प्याज छील कर ये देखिए प्याज को काट लेंगे। प्याज और टमाटर को भी एक, एक गिलास पानी डालकर उबालेंगे। वो भी उबल रहा तब तक इधर लहसुन की आठ दस कलियाँ, ये अदरक छील कर धो लिए और दो मिर्चें, ये देखिए अदरक मिर्च और लहसुन, इनको इस कटर से कर लेंगे। आप ग्राइंडर में पीस भी सकते हैं, मैं, मुझे बहुत दर महीन पेस्ट नहीं चाहिए, थोड़ा सा दरदरा चाहिए, इसलिए मैंने कटर में कर लिया। और ये भी देखिए टमाटर प्याज का कलर नहीं जाना चाहिए, लेकिन गल जाना चाहिए। तो अब देखिए ये पानी सहित इसको इसी कटर में डाल देंगे। जब पक रहा हो, टमाटर उबलने के लिए चढ़ाए, तब इसको थोड़ा सा खोल के ज़रूर देख लें कि गल जाए तो तुरंत गैस बंद कर दीजिए। अब इसको भी कर लिए, देखिए भी थोड़ा सा मोटा है, इसको और चला लेंगे चार पांच बार। अब वो भी पिस गया। अब देखिए इधर कटोरी में masala तैयार करेंगे। एक चम्मच पिसी हल्दी, पिसी धनिया दो चम्मच, पिसी लाल मिर्च एक चम्मच, बाकी जैसा आप खाते हो। नमक थोड़ा यहाँ डालेंगे और थोड़ा बाद में डालेंगे, इसलिए आप आधा ही नमक डालें। और थोड़ी सी हींग, पानी थोड़ा ज़्यादा डाल दें जिसमें घुल जाए masala, फूल जाए तो थोड़ा masala अच्छा हो जाता है। अब बस गरम masala रह जाएगा। अब ये देखिए लौकी उबल गई है दोस्तों, इतनी अच्छी उबली है कि पानी बिल्कुल नहीं बचा। देखिए अभी देखिएगा। अब इससे जो kofte के लिए है वो लौकी कटोरे में निकाल लेंगे और थोड़ी रायते के लिए बचा देंगे।
ये देखिए, अब इसमें बेसन पाँच चम्मच डाल दिया। अगर मैं, मेरे चम्मच, ये चम्मच बड़ा था इसलिए पाँच चम्मच, अगर आपका चम्मच छोटा हो तो आप सात चम्मच, आठ चम्मच डाल दीजिए। और ये लहसुन और मिर्च अदरक का पेस्ट डाल दिया। उन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए लौकी ने पानी छोड़ा, नमक पड़ा है। और अगर आपको लगे थोड़ा गाढ़ा है तो थोड़ा सा आप पानी डाल दीजिए, थोड़ा सा वन टेबल स्पून पानी डाल दीजिए। वैसे ये लौकी गीली होती है तो ये तैयार हो जाता है। अगर आपको थोड़ा लग रहा हो कि गाढ़ा है, इस तरीके का ना तैयार हो तो थोड़ा सा पानी डाल लीजिए, दो टेबल स्पून। अब देखिए इधर तेल सरसों का चढ़ा दिया, ये पक गया है, गर्म हो गया है। गैस को मीडियम फ्लेम में रखेंगे और इस तरीके से गोल गोल पकौड़े बना लेंगे। दोस्तों मैंने टिप्स और ट्रिक्स की बात करी तो कुछ लोगों के को, kofte सख्त हो जाते हैं बनाने में, तलने में। तो अगर आप लौकी उबाल के डाल लें तो आपको ये डर ही नहीं रहेगा कि लौकी के kofte कड़े होंगे, वो अंदर से सॉफ्ट ही होंगे। तो हम तो आप अगर इस तरीके से बनाएंगे और उबाल के डालेंगे तो एक तो raita भी के लिए भी लौकी तैयार हो जाएगी और दूसरा आपके कोफ्तों में कभी डर नहीं रहेगा कि कोफ्तों में, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कड़े हो जाते हैं। अब चलिए kofte तैयार हो गए, सभी लौकी बेसन के बना लिए। अब इधर एक चमचा तेल डाल दिया कढ़ाई में। बहुत ज़्यादा तेल मसाले के नहीं बना रही मैं, थोड़ा तेल पक जाए। एक चम्मच जीरा डाल दिया। अब जीरा ज़रा सा फूटने लगे। और दोस्तों अगर आप इसमें हल्की सी अजवाइन डाल देंगे, थोड़ी सी अजवाइन, तो वो ये देखिए डाल दी मैंने, तो इससे टेस्ट भी बढ़ा देती है। आधा चम्मच से थोड़ी सी कम है, ये टेस्ट भी बढ़ा देती है और kofte जो भारीपन पेट में हो जाता वो नहीं होगा। दोस्तों ये छोटी छोटी सी टिप्स और ट्रिक्स होती हैं जो बहुत काम आती हैं। अब देखिए जीरा और अजवाइन अच्छे से चिटक गए। अब इसमें ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट डाल देंगे।
मसाले को खूब अच्छे से भूनेंगे। कम मसाले डालें, मैंने बहुत कम मसाले और रेगुलर वाले मसाले डाले हैं। इसमें तेज़पत्ता या दालचीनी ऐसा कुछ भी नहीं डाला है। कभी-कभी बहुत हल्का खाने का मन करता है या कुछ लोगों को, कुछ लोग मसाले कम खाते हैं, तो आज मैं kofte वो वाले बना रही हूँ जिसमें बहुत कम तेल मसाले में भी अच्छे बन जाते हैं। अब ये लहसुन अदरक अच्छे से पक जाए, लेकिन काली ना, काला ना हो जाए। देखिए अब इसमें ये जो टमाटर और प्याज को पीसा था उसको डाल देंगे। दोस्तों इस तरीके से अगर आप इसको उबाल लेते हैं प्याज टमाटर को, तो इसमें एक तो टमाटर में अच्छा सा खट्टापन हो जाता है और थिकनेस बढ़ जाती है और प्याज की महक ख़त्म हो जाती है। अगर कुछ लोग प्याज थोड़ा कम अच्छा लगता है और कम खाते हैं और सब्जी में नहीं खाना चाहते हैं, तो अगर आप इस तरीके से डालेंगे तो प्याज महसूस नहीं होता और सब्जी की gravy थोड़ी अच्छी लगने लगती है और प्याज जलता भी नहीं है, क्योंकि उबल चुका है तो पक तो वो पहले ही गया है। आप पूरा देखिएगा, स्किप मत करिएगा, क्योंकि मैं ये देखिए जो masala घोला था वो डाल दिया। मैं टिप्स और ट्रिक्स लिख के नहीं आ रहा है इसमें कि कौन सी टिप्स बता रही, ट्रिक्स बता रही। आप पूरा सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मैं कुछ ख़ास बातें आपको बीच-बीच में ऐसे कुछ भी बनाते समय बता देती हूँ। तो अगर आप मेरे वीडियो देखते होंगे तो आपको पता होगा कि मेरे इसमें लिख के नहीं आता कि ये टिप्स है और ये ट्रिक्स है, लेकिन होती बहुत है, बहुत सारी होती हैं, तो आप ध्यान से सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा। अब इसको दोस्तों अच्छे से भून लेंगे। देखिए वीडियो तो थोड़ा बड़ा हो गया है, लेकिन पूरा दिखाने के लिए कि masala कहीं कच्चा न रह जाए। तो देखिए तेल, जब ये तेल छोड़ देगा, देखिए तेल जब छूटने लगेगा तभी पानी डालेंगे। बिना तेल छोड़े अगर आपने पानी डाल दिया, मसाले ने तेल नहीं छोड़ा, तो आपकी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। कितना भी आपने तैयारी करी हो। ये देखिए तेल ऊपर ऊपर बबल्स बनने लगे, तो तेल नहीं छोड़ेगा तो कच्चा मसाले बना रहेगा, कच्चापन महसूस होगा। और अगर अच्छे से भुना है खूब तो कितना भी आप कम masala तेल का भी बनाएंगे तो चीज़ अच्छी बनती है।
जब masala अच्छे से भुन जाता है दोस्तों तो वो फटा फटा सा महसूस होने लगता है। जैसे ते दूध में दूध फटता है तो पानी अलग हो जाता है, दूध अलग हो जाता है। उस तरीके से ये masala जब पकने लगता है, पक जाता है तो तेल अलग छोड़ देता है और masala अलग अलग हो जाता है। दोनों फटे फटे से महसूस होने लगते हैं। इसके लिए आप कोई भी सब्ज़ी बनाएँ तो मसाले को इसी तरीके से ध्यान रखें भूनते समय। अब दोस्तों ये एक टिप्स है कि अगर आपकी gravy आपने देखा होगा कि कभी गाढ़ी नहीं होती है तो आप एक चम्मच बेसन लीजिए और बेसन को ऐसे पानी में भून, वो घोल लीजिए। और अगर बेसन ना डालना चाहें तो कॉर्नफ्लोर डाल लीजिए और उसको ऐसे घोल कर अभी इसमें अच्छे से डाल के ये देखिए इस तरीके से करके ऐसे बस थोड़ा सा छोटा चम्मच टीस्पून बस इतना बेसन डाल दिया। अब इसके साथ masala फिर भून लीजिए तो gravy में थिकनेस आ जाती है। और एक छोटा चम्मच है तो पता भी नहीं चलता। अब इसको अच्छे से भून लेंगे खूब, फिर तेल छोड़ देगा masala जब अच्छे से भुन जाए। ये देखिए भुन के तैयार हो गया। अब इसमें पानी डाल देंगे। एक गिलास पानी डाला, आधा गिलास और डालेंगे, डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और इसको खूब अच्छे से खौला लेंगे। अभी देखिए पानी, अब थोड़ा नमक इधर डाल दिया, बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। आप टेस्ट करना चाहें टेस्ट कर लीजिए। उसके बाद तब तक जब तक ये खौल रहा है, देखिए पकौड़े कितने सॉफ्ट बनी कोफ्ता, देखिए कितना अंदर से सॉफ्ट है, क्योंकि इसमें लौकी ज़्यादा है और बेसन कम है, इसलिए सॉफ्ट होती है। और लौकी उबली हुई होती है तो कोई चांस ही नहीं होता कि kofte कड़े बने। और दूसरा एक देखिए ट्रिक ये देखिए कि हल्का सा प्रेस कर देंगे kofte को। अब kofte उबल गए हैं, गैस धीमी कर दी और इनको हल्का सा प्रेस करेंगे, टूटने नहीं देंगे, बिल्कुल हल्का सा अंगूठे से हल्का सा प्रेस किया बस डाल देंगे। कहीं से देखिए दिखाया मैंने कि टूटेंगे कहीं से नहीं, नहीं तो अगर टूट गए तो kofte ख़राब हो जाएंगे। हल्का सा प्रेस करके और बस इस तरीके से डाल दिए और सब पड़ने के बाद गैस को फिर बंद कर देंगे।
दोस्तों, मैंने रोगनी मिर्च नहीं डाली है, इसलिए आपको पीले पीली लग रही होगी, क्योंकि रोगनी मिर्च मैं कोशिश करती हूँ कि नहीं इस्तेमाल करूँ। अपना अपना टेस्ट होता है, कोई नुकसान नहीं होता उसमें, लेकिन मैं नहीं डालती। कभी कभी भले डाल लूँ किसी चीज़ में, नहीं तो वैसे कोशिश करती हूँ कि ना डालूँ। अब देखिए इसको गैस को बंद कर देंगे और इसको 10 मिनट तक ऐसे ढका रखा रहने देंगे। चलिए अब रात, raita बनाते हैं। ये दही है, दही को दही को अच्छे से मथ लिया। अब देखिए जो लौकी बचाई थी, ये देखिए हो गया। दोस्तों पानी नहीं डाला, लौकी के रायते में पानी नहीं डालती, बाकी आप जैसा चाहें। अब इसमें चाट masala डाल दिया, देंगे एक चम्मच। दोस्तों ये चाट masala अपना बना हुआ है, इसलिए इसमें काला नमक, भुना जीरा बहुत कुछ पड़ा है। डेढ़ चम्मच डाल दिया, तो इसलिए मैंने और कुछ नहीं डाला। इसमें आधा चम्मच पिसी लाल मिर्च डाल दी। और दोस्तों रायते में नमक नहीं डालेंगे, नमक से खट्टा हो जाता है। आप इसको सुबह बना के शाम तक रख सकते हैं, बस इसमें नमक मत डालिए। और लौकी थोड़ा सा पानी छोड़ती है। अब देखिए कोफ्ता देखिए कितने बढ़िया सॉफ्ट, देखिए मैं दिखा रही ये देखिए। अब इनको अरेंज कर लेंगे। इतने kofte तीन से चार लोगों के लिए हैं, तीन लोगों के लिए तो है ही हैं। अब ये वाली gravy भी इसी में डाल देंगे। अब इसमें फ्रेश मलाई है, लेकिन अभी जमी नहीं है, थोड़ी थिक नहीं है। दोस्तों धनिया कम है, लॉकडाउन चल रहा है, बस इतनी है वो मैंने इसमें रख दी और थोड़ी सी रायते में रख दूँगी। चलिए लौकी का raita भी देखिए, लौकी का raita इसमें भी धनिया डाल दी, पर नमक नहीं डाला दोस्तों, जब खाने चलेंगे तभी डालेंगे। और लौकी के रायते को फ्रिज में रख दीजिए उठाकर। दोस्तों ये तैयार है lauki के kofte, लौकी का raita, चावल। चावल आपको नहीं बताया क्योंकि आपको पता होगा। चलिए पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिएगा और उसके ऑल नोटिफिकेशन में तो जब कुछ मैं डालूँगी तो आपको मिल जाएगा। चलिए फिर मिलते हैं Geetanjali ki duniya में किसी नई चीज़ के साथ। नमस्ते।